एचएसएससी ने जारी की new short list group number एक, दो, उनचास बी के लिए नई शॉर्ट लिस्ट आ गई है। तो क्या पुरानी लिस्ट खत्म की जाएगी या पुरानी लिस्ट खत्म मानी जाएगी? नहीं, जिनका पुरानी लिस्ट में नाम है वो तो मान्य रहेगी, उसके अलावा कुछ नए कैंडिडेट को भी मौका दे दिया गया है, नई लिस्ट जारी हो गई है। तो अब इनका पेपर कब होगा कब नहीं होगा ये सारी अपडेट लेंगे। तो वहीं डिपार्टमेंट ने इसके अलावा STAFF NURSE के स्टेशन allot भी जारी कर दिए हैं, स्टेशन allot कर दिए हैं। तो यानी कि कल हरियाणा सरकार की तरफ से दो काम कल शाम को देखने को मिले हैं। एक तो न्यू शॉर्ट लिस्ट आयोग के द्वारा तैयार की गई, तो वहीं डिपार्टमेंट के द्वारा कल शाम को ही STAFF NURSE के स्टेशन allot कर दिए गए हैं। आइए फटाफट से पूरी अपडेट को जानेंगे। सभी को राम राम, नमस्ते, प्रणाम, सभी का मोस्ट welcome, हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन आपके अपने परिवार Class Hub YouTube channel में। आप STAFF NURSE की लिस्ट देख पा रहे हैं, ये पूरी लंबी लिस्ट है। ये देखिएगा नीचे तक जितना जाएंगे पूरी लंबी लिस्ट है। सर ये हमें कहां मिलेगी, क्या हम हमारा स्टेशन देख सकते हैं, कहां पर मिला है? वीडियो के नीचे पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक है, वहां पे दबाइए और इस पीडीएफ को डाउनलोड करिए। इसमें कमी ये जरूर है, सिर्फ STAFF NURSE में नहीं, जितने भी चाहे वो एमपीएसडब्ल्यू फीमेल वाले हों, वीएलडी वाले हों, सब में हरियाणा सरकार ने एक बहुत बड़ी कमी छोड़ दी है। वो कमी ये छोड़ दी है, यानी कि आप देखेंगे पहले वाला जो है वो है कहीं का और उसको भेज कहीं दिया, यानी कि जींद वालों को कहीं दूर यमुनानगर भेज दिया, यमुनानगर वालों को हिसार भेज दिया, हिसार वालों को कहीं पंचकुला भेज दिया, पंचकुला वालों को के स्टेशन allot हिसार की तरफ कर दिए। ऐसा बहुत गड़बड़ की गई है सभी युवाओं के साथ। तो मैं कहूंगा इसमें तो ज्यादातर फीमेल ही होती है, एमपीएसडब्ल्यू फीमेल, और इसमें STAFF NURSE में, तो प्लीज कम से कम आप कहते हैं कि बहन बेटियां हम बचाने का काम करते हैं, तो कम से कम इनको तो स्टेशन पास के दीजिएगा ना। इतनी दूर 200-200 किलोमीटर आपने इनके स्टेशन allot किए हैं, तो कृपया हरियाणा सरकार इस पर थोड़ा सा ध्यान दे। चलिए अब जान लेते हैं न्यू लिस्ट जो आपकी ग्रुप नंबर एक दो उनचास बी की नई लिस्ट आई है उसके बारे में जान लेते हैं। यहां आप देख पा रहे हैं हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के निर्देशों को मानते हुए, देखिएगा हाई कोर्ट के निर्देश थे कल जो केस था और केस में जो फैसला आया था, कोर्ट का ऑर्डर आया था सोलह दो दो हजार चौबीस यानी कल को, तो उस फैसले को मानते हुए कल शाम को ही एक नोटिस जारी कर दिया और नोटिस के साथ साथ एक लिस्ट भी चिपका दी गई है। और यहां देखेंगे ये सबसे पहले ग्रुप नंबर एक में देखेंगे ऊपर सुनील का नाम आया है। इस प्रकार आप पूरी लिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। इन सभी का एग्जाम अट्ठारह दो दो हजार चौबीस को होने जा रहा है। क्या पहले वाली लिस्ट मान्य रहेगी? जी हाँ, जिसका नाम पहले वाली लिस्ट में है वो भी मान्य रहेगी और कुछ कैंडिडेट का पहले वाली लिस्ट में नाम नहीं आया था क्योंकि आयोग ने गड़बड़ कर दी थी, ज्यादा स्कोर होने के बावजूद भी उनका लिस्ट में नाम नहीं डाला था। तो ऐसे में इन कैंडिडेट का अब नई लिस्ट जारी कर दी गई है और जिसमें इसका नाम है वो अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर लें। आज ADMIT CARD डाउनलोड करना है और आज ही आपको परीक्षा केंद्रों के पास पहुंचना भी है, और क्योंकि कल आपका परीक्षा भी है और हो सकता है किसान आंदोलन के चलते कोशिश करें क्योंकि आप कल पे ना छोड़ें, आप आज ही अपने परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने का प्रयास करेंगे। अच्छा, बात अब यह है कमी क्या छोड़ दी इसके अंदर, इसके अंदर भी एक कमी छोड़ दी। अब भी आयोग ने अपनी कट ऑफ छुपा ली। देखो पीछे तो कट ऑफ जारी भी की साथ में, और कट ऑफ जारी की तो बच्चे कोर्ट गए, देखो जी मेरा स्कोर ज्यादा था। अब इसमें क्या कर दिया, कहीं और बच्चे और कोर्ट ना चले जाएं, इसमें भी हो सकता है फिर गड़बड़ी हो। जैसे हो सकता है मान लो एग्जांपल के तौर पे समझिए कि 100 बच्चों के साथ गड़बड़ कर दी, इसमें हो सकता है फिर 70 का नाम डाल दिया 30 के साथ, क्या पता फिर गड़बड़ रह गई हो, क्योंकि कट ऑफ छुपा ली। इस लिस्ट में कहीं कट ऑफ का जिक्र ही नहीं किया ताकि उस बच्चे को महसूस ही ना हो किसी को कोई रह गया होगा तो रह जाए, यानी भगवान भरोसे गाड़ी चल रही है। ये क्या कर रहा है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन? क्या आयोग ऐसे बच्चों के साथ मतलब छलावा धोखा हो रहा है? ये तो यही कहेंगे ना। चलिए अब बात करते हैं ADMIT CARD सर कैसे डाउनलोड करें, पीडीएफ कहां से मिलेगी ये, इसका लिंक भी पीडीएफ डाउनलोड करने का नीचे दिया है, ADMIT CARD का भी लिंक नीचे दिया गया है, उस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है जहां लिखा है ADMIT CARD डाउनलोड करें। लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। एग्जाम डेट देख सकते हैं अठारह दो दो हजार चौबीस, कल को आपका एग्जाम है। नीचे यहां पर डाउनलोड ADMIT CARD का बटन दिखाई दे रहा है, सीधा आपको इस पर दबा देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहां पे देखिएगा नीचे अपनी registration ID, date of birth और इंटर कैप्चा ये डाल करके आप बस लॉगिन करेंगे तो आपका ADMIT CARD निकल जाएगा और फटाफट से फिर आपको ADMIT CARD निकालकर परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने का प्रयास करना है। बेस्ट ऑफ लक सभी को। इस वीडियो में इतना ही, नई अपडेट आएगी तो आपको वो भी देने का प्रयास करेंगे। Okay, take care, bye bye, thank you.